मान कैबिनेट दिवेच वड़ा फेर बदल चार कैबिनेट मंत्रियां ने दित्ता स्तीफा ब्रंग शंकर जिंपाते बलकार सिंग दी छुट्टी तान मोलग अगर्मान अति चेतन सिंग जोड़ा माचरा भी होए बाहर मान कैबिनेट दिवेचे शामल होणगे चार नमे मंत्री ब्रिंदर कुमार घोएलाते महिंदर पागदी होई आंट्री हर्दिट सिंग मुंडियां आते तारुन फ्रीट सिंग सौंध भी बननंगे मंत्री पंजाब नु मिलंगे ती गोर आमाद्मी क्लीने कसी अमान बठिन्दा दे पेंड़ चाउंके तो करंगे उद गाटन पंजाब देवे चुन तक खोले जा चुके ने आच सो ब्याली आमाद्मी क्लीने अमेरिका दे नी यौक दे वेचे परदान मंत्री मोधी दा मैगा शो वड़ी गिंतीच कौंचे पार्तियां नुकीता संबोदर क्या पार्तियां ने अमेरिका दे वेचे नी छुईया बोलन दिया नहीं थामरे हा राहूल ते बिट्टु दे विचाड़े विवाद रवनी दान बोलने सबूत देव नहीं ता वापस लओ बयान राहूल गांदी नुदस्याय देश दिया जमीनी हकीकता तो अंजान राहूल बारे बिट्टु दे बयान ते प्रताप बाच्वादा प्लाटवार के आ राहूल बारे बोलन तो पहला बिचेपी दे वल देखन बिट्टु लखेमपुर खिरीवाणी कटना करो याद सिख्खा प्रती पाचपादा आप मान बाड़ा रवय्या केंद्री ग्राम अंत्रिय मित्षाद आज हर्याना धौरा चो हाना देवेच चोन रैली नुकरन के संबोधन जगादरी दी आना आज मंडी देवेच उमिद्वारा देली जटौन के समर्थ आमाद्वी पार्टी ने भी पखाई हर्याना चोन मुहेम डब बाड़ी देवेच आज रोडशो करनगे के जग्रिवाल उमीद्वार कुल्वीप गद्राणा देली करनगे प्रचार कोग्रस पदान खड़गे दा जोहर आना दौरां बड़ा शेर देवेशे जन तक मीटिंग नुकरन के सम्बोध अंचोना नू लेके करांदा दे बरकरट परंगे जोश सशिकाल न्यूज 18 पंजाब हरे ना देख रियो तुसी मैं तो होड़े ना गुर्जो संदू ता उमीद्वे तुसी सारे खेरिये दिनार होंगे ता बुलटन दी शुरात करांगे सब तो पहला हैं खबर तो पंजाब दिना जुड़ी होई यां खबर है ता मान काबिनेट देवेचे बंडा फेर बदल होया है मान काबिनेट देवेचे चार मंत्री शामर होंगे ता आज शाम नूच पांज वजे दा समा रख्या गया है जो दुस्सों चुकनगे चन्डिगर पंजाब राज पावंदे वेचे दासिये कि ये समागम होएगा ब्रेंदर कुमार गोयल हाते महिंदर पकती काबिनेट देवेचे एंट्री गोड़ेगा इस तो इलावा हरदीप सिंग मुंडिया ते तरणपृत सिंग सौंध वी मंत्री भणनगे काबिनेट दे चार मंत्रियां दा अस्तीपा चुकिया है और भ्रम्शंकर जिम्पा ने उस दिवेच बलकार सिंग ने दिनादी काबिनेट तो छुटी हो गई है अनमोल गगन मानते जोडा माचनावी काबिनेट तो बाहर होए ने और उना दिवलो अस्तीपा ने दिता गया ता चार मंत्री जा रहे ने चार मंत्री आ रहे ने आने कि चार इन हो रहे ने ता चार आउट होए ने और ए तो आनू ग्राफिक दे जरिये दिखा रहे है ता चार नवे चैर या दी एंट्री हो रहे हैं जिस देविचे महिंदर पगतनों आसी कह सकने हैं परिश्य दिना देविचे बहुत चर्चस रहे क्योंकि जेतू हो इने जिलंदर पच्छमी सीव तो विजेपी तो आम आधिपार्टी चैंट्री हो इसी और चोन परशार दे दु विदायक ने हरदीप सिंग मुंडिया, सान्य वाल तो विदायक ने, तरुम्पृत सिंग सौंध, खन्ना तो विदायक ने ता एचार नवे चैर या दी एंट्री हो रही है किएम साथ ने मुनननो इन फार्म कीता है कि एसी तो आनों कैबिनेट ज ले रहे हैं पगजी, ते में हो दा तनौाद कीता है गया है और मैं मुना नो क्या है कि देखो मैं आमादी पार्टी दे सप्रीमो अर्विन केज़िवाल साथ दा जी और खास करके पंजाब दे मकवंती स्थार पगवंसिमान साथी दा जिना ने अपने परिवार समेथ मेरे एलेक्शन देवेच दिन दा तमेनद करके बहुत पारी बहु जन्दा सेवा करांगा और बिल्फल इमान दे दिनाल जी मेरे पिता जी ने पांसा आज़े मिनिस्टर काम कीता और कोई भी यह नो देपर कोई ऐसी गल में सुनन चाहिए तना ही मैं ही मतले के प्रूब करांगा उस्ते में वदिया कोश्री करांगा करांगी लोकां दी सेव पूरियां ते में पूरा उतरागा और मैकमा केड़ा दिता जाएगा इस बारे कोई गलबात हुई है नहीं सरे कोई गलबात नहीं है जो बबाई देया कानगे जो साफ अर्विन के जरिवाल जी जो भी हुकुम लोड़गे शिवादर्वन के पूरी मांदाट नर्मा वाए जी अमीर सिगी की कैबिनेट दे व चाहरे हो कि मैं पर्लावी सेवादर बनकी सेवा करनी है जी तो थैंक्यों सर्थ कुछ कहना चाहों कि मुकुंत्री पकवंत माननू या पंजाब दे लोकन मुक्ष मंत्री सदापबस्वां जी दा अरविन के जिरिवाल जी दा सडेपाल्ट इस प्रिम नाटर संधी पाठ जी दा रागव जड़ड़ जी दा दिलों तन वादा जी तो सिवादर बनके मांदर नसिवा करागा जी परी जिम्मारीन वागई चलो बोबत अन्वाद नी उजे टीना गलबाद करें देंक फून आगया ता नो मुख मंतरी दा केंदे कल नू ओध लहरे हो मंतरी दे तोरते फस् प्रेरोगेटिव है एंसाब बजो भी हुकम होएगा ते असी उसमताब को हाजर हेगे हैं ते अग्वंतरी ने फोन करके की किया सब तो पहलाओना था फोन है या ऊसी साब था है ने फोन हाले ता मैंनू इसे तरीक के नला रहे ने अले मतलब ओफिशली हले जमें कहना चाहिए था पहुंचंदा पता हो नहीं मैंनू अले तरे बारे कोई जान का रही निए दूसरा कल केंदे की गवर्नर आउस दा समा भी तैया हो गया कल बलाला था नू चंडिगर ने उत प्लांगे जे सीन सावने रखने तब प्लाला नों के दिना दिन अजी पहुंच जाना से तरे नमा को अट्वेंटरी स्वाले है तो सी अगल प्राणे जी आजांगे सब साथ दे सिंपल बंदयां तुनों पते ही है सम्भावी मंत्रियां थी नाल गे वदांगे उदर अमेरिका दे न्यी यॉक देवेचे प्रदान मंत्री मोदी दा मेगा शोव एकणadores मिलिया है वड इगिंती देवेचे दास्थी की पार्तियां किता गे पार्तिया ने अमेरिका देवेचवी बुलंदिया चुन्या ने एपिया में किया है साधा नमस्ते मल्टिनेशनल गो किया है एई आई दा मतलब है अमेरिकन इंडिया ने ता पारादी 5G मार्केज अमेरिका तो बड़ी है मेड इन इंडिया 6G ते काम कार रहे है ता दोजार चती अलब देख्ती में जबाने दी कोशिश कार रहे है एवी पिया में लोका नुदस्या है उतों ने और ये बहुत बड़ी गिंती देवेचर तस्वीर जडिया है अपने आप देरेच अंदाज़ा लागता है कि किन्नी बड़ी गिंती दोखे थे पंचे होई सन और अंदाज़ा तहीं लगाया चारह से कि 14,000 देखनी दोख हो सकते हैं पर बहुत बड़ी गिंती है थे लोका दिना सरा नुदस्या भारत की उपलब्दियों साथ्यों भारत आज लेंड अफ ऑपर्चुनिटीज है अवसरों की धर्ती है अब भारत अवसरों का इंतजार नहीं करता अब भारत आउसरों का निर्मान करता है बीटे दस साल में भारत ने हर सेक्टर में अपर्चुनिटीज का एक नया लॉंचिंग पैड तयार किया है आप देखिए सिर्फ एक दसक में ही और ये बात आप सब को गर्व देगी सिर्फ एक दसक में ही पंदरा पचीस करोड लोग एक दसक में ही पचीस करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं साथियों आज भारत में रिफॉर्म्स के लिए जो कन्विक्शन जो कमिट्मेंट है वो अभूत पुर्वा है हमारा ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्रेम इसका बहुत बड़ा उदारण है दुनिया की 17 परसेंट पुपिलेशन होने के बावजूद ग्लोबल कार्बन एमिशन में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ चार परसेंट है दुनिया को बरबात करने में हमारा कोई रोल नहीं है तो अधर पंजाब नो ते होर आमादमी क्लिनिक मिलांगे तस ये मान बठिंडा दे पेंड़ चाउंके तो दगाटन करंगे आज़ो और पंजाब दे वेच होन तक दास दिए कि देन जा रहे ने से अंपगवादमान ता बठिंडा दे चाउंके प्रिंड़ तो या जूद गाटन कीता जाए हुँद गाल अमरतपाल सिंग दी करांगे जिसनों लेके वड़ा खुलासा होए पंजाब पुलिस ने हाई कोट दे वेचे का हलफ नामा दावा केता है जस्दे वेचे दावा कीता गया कि अमरत पाल ते साथीस ये मान दी जान देले खत्राने। उथे ही अमरत पाल दितार आईएस आई दिनार जुड़े हों दी गाल कही है। पंजाब पुल्स ने हलफणा में देविच दवा कीता है के अमरत पाल ने अजनाडा कान्डवाले दिन किया है के असी सीम आन नुचातामनी दें देहां क्यों सीम ब्यांत सिंग दे रात ना तुर्न। वो थे अमरिसर पुल्स ने अपने हल्फना में दे विच क्या है के अमरित पाल ते साथी सियं मान दी जान दे ली खत्राने सियं दा ब्यंद सिंग वरगा हाल कर्म दी तमकीद दी है अमरित पाल ते साथी कानून नो अपने हथां विच ले सक देने अमरित पाल दियां पड़काऊ गलांच नौजवाना नू गुमरा करंदी ताकत है कटड़ पंथी विचारता रातू अर सेमत लोका नू नुकसान पुचा सक देने अमरित पाल सिंग नौ लेके पंजाब सरकार ने अपने हलफना में दे विच इवी वड़ा खुलासा कीता है के अमरित पाल सिंग आईसाई दे नाड संपर्क वेच है अमरित पाल सिंग अपने साथिया नाड आईसाई दे संपर्क वेच है अमरित पाल डिबरुगार जेल तुमी आईसाई दे लिंक वेच है दरसल आईसाई जो के पाकिस्तान दी खुफिया एजनसी है इते भी जिकर जोग है के अमरिक पाल देनाड असमदी डिबरुगार जेल दे विच बंद उते साथी कलसी गुरमेज सिंग गिल ने हाई कोड दे विच एनसे बदाउन नो चुनापती दिती है जिस्ता जवाब दिन दियां अलफना मा दाखल कीता गया हुनता अनुपुरी टाइम लाइन तो में वाकिप करवान दियां क्या खर कदू अजनाडा कांड होया ते के में एही केस अमरिक पाल ते साथियां दे खलाफ बड़े एक्शन दी वजा बनिया दरसल तेई फरवरी दोहजार तेईनू अजनाडा पुल्स थाने दे बार हिंसा होई परदर्शनकारी पाल की साइब नाड लेके गए सी अमरित पाल ते साथियां ने पुल्स टीम ते हमला करदता लप्री तुफान दी रिहाई देली थाने दे विच वडगे अमरित पाल ते साथियां थ्यार लेके थाने दे विच दाकल हुए अमलेच कई पुल्स करमी जख मी हुए दबाच पुल्स ने लप्री तुफान नू रिहा करदता अजनाडा थाने च एफायर नंबर उंताली दर्जय जदों पुल्स ने थारा मार्च नू जरंदर दे को लगा तार पिच्छा किता 25 दुरान अमरित पाल फरार हो गया प्याकर तेई अपरेल नू अमरित पाल सिंग नू गिलतार कर लिया गया चंडिगारतु उमेज शर्मा न्यूज एटीन पंजाब हुनगाल राहूल गांदी दे बयान पाले उस बवाल दी जो खतम होंदा ना नहीं ले रहे है हुन रवनीद बिटू ने राहूल गांदी नू सिद्धा चैलेंज कर देता है कि राहूल गांदी जो दावा कर रहे ने उस दे सबूत पेश करन नहीं ता अपना बयान वापस लेन हुन रवनीद बिटू ने राहूल गांदी नू सिद्धा चैलेंज कर देता है कि जो दावा करे ने उस दे सबूत पेश करन नहीं ता अपना बयान वापस लेन रवनीद बिटू ने सोशल मीडिया ते पाई पोस्ट मेंच लिखे है कि रोधी ते रध्यागू राहूल गांदी तुसी अमरीका देवे सिखां बारे नराच्छा जनक बयान देता है उस ब्यान तुं पंजाब दे साथियां ते वदेशां दे विच गांगर्स दे नमाइदियां दे नाल सला करके बचया ने जा सकदा सी एस गाल दा सबूत है कि तुसी पार्टियां जमीनी हकीकतां तुं बहुत अनजान स्यास दान तेंतर राष्टरी मच्टे तुसी ते तो हटी पार्टि देशनों हमेशां शिर्मिंदा करते हान गीत उसी एक सिखागूदा नाम ले सकते हो, पामे तो हाटी अपनी पार्टी वे होन, जिनननों पार्दे विच किसे गुर्दरा सैप्दे विच पग बनन जां कड़ा पॉन तू रोक्या गया होवे, सिखादा पुरी तना सदकार ते सभागत कीका जान दै, कड़ा पॉन वा तो राहूल गंदी अपने बियाना ते काइम नजर आ रहे ने, राहूल गंदी ने ट्वीट कर दो ये लिखे है कि मेरे बियान पारे बीजेपी चोट फैला रही है, मैं सिख पैन परामातूं पश्टना चाउंदा हाँ कि की मेरे बियान दे विच कुछ गल्त है, की पार्त अजे यहां देश नहीं होना चाईदा जिते बिना डर तार्मिक प्रैक्टिस हो सके, बीजेपी हमेशा नी तरा चोट बोल दी है, ते मेरी आवाज द बाउन दे ली बेताब है ताहुन राहूल गांदी ते रवनीत बिटूदा व ब्यान सनाओ देयां जिसनों लेके पूरा विवाद होया, जेडे ब्यानात दो में आगू अजेवी कायम ने इस गूं टो बी अलाट वे इस टोबन इन इडिया आप अभी भी कायम है कि राहूल गांदी आतंके जो आपने पहले काहा था मैं तो उतनी देर कहता रहूंगा जितनी देर राहूल गांदी जा खडगे सहाब पन्नू के बियान जो गुर परवंत पन्नू जिन्हों ने कहा है भी राहूल गांदी ने जो कहा है भी सिखों को कड़ा पगड़ी बानने नहीं दिया जा रहा गुर्दवारे नहीं जाने दिया जा रहा है, दोनों के बियान एक हैं, जितनी देर खड़गे साब और कांग्रिस पार्टी इस बात पे सपश्ट नहीं करेगी, भी हम जो राहूल गांदी के बारे में पन्नूला है, वो शब्द हम उसे निंदा करते हैं, हमारी जो उसने बात की ही है, उसके बिलकुल न इस बिटा ने राहूल गांदी नो नसीयद दिया, कि सिख तरमते ब्यान देर तो पहला सोचा जावे, लड़े मैं जाता हूं, जाता रहूंगा, क्या हिंदू दर्म, क्या और दूसरे दर्म, मैं मुसलिम दर्म, एसाही दर्म, क्या हमारे गुर्दवारा सोब जाने पर गुरेज करते है, न, फटर मैसूँस करते हैं, और फिर कहते हमें, हमें अम मरज्च चकना है, तो यह जो ब्यान है कि सिख्ध दर्म को खत्रा है क्या कल को कड़ा पैन के हम जा पाएंगे गुर्दवारा साथ ये ब्यान बिल्कुल सहमत नहीं हूँ तब पुरे विवाद दे बिचाले राहूल गांदी ते रवनीद बिट्टू अपने ब्याना दे काइम ने ते नाली बिट्टू ने राहूल गांदी तो सबूत भी मंगले ने ते फिलहाल विवाद खत्म होंदा नजर नहीं आ रहा विरो रपोर्ट न्यूज 18 पंजाब ते गड़ी चड़ाई से तासीएच तो पहला रवनीद बिट्टू ने बोड़े राहूल गांदी ते निशाना साध्या सीथिते सिंखा दी आजदी लेक्ट वैयान दे दिश्बूत मंगे सान भी तूने कि जाता राहूल गांदी पार्थ विच सिंखा नो आजदी ना हों ने ट्वीट कीता है और उन्हाने सुशी भीजिया ते लिखिया है राखुल गांधी ते पारदी जमीनी हकीकतो वाक्त होंदा इल्जाम लगान तो पहला रवनीज बिटू आपणी पार्टी देवाल में जर्मारत पाचपादा सिख्खा दे प्रती रवया अपमान बाड़ा लखीन पूर्खिरी देविच पाचपा मंत्री दे बेटे आशीश मिश्रा ने के साना ते गड़ी चला इसे जो पंडशन करके अपने दोफ्तांत्रिक अधिकार वर्त रहे सांता कोल मिला के ए निशाने साथ अधिकर अधिकर कर दे आरविंद के जिवाल दार जो मुख मंत मंतरी देवजोस दीफा देन तो कुछ दिन बाद जनता दी अधालत पहुंचे जिते आरासस मुखी मोहन पागवात नूँ पागवत नूँ कुछ सवाल कीते गए ता उधर पविकदी आपने योजनावी दसी ए रिपोर्ट दिली दे मुख मंतरी दाओदा चटन तो बाद अरविंद केजरी वाल जनता दी अधालत पहुंचे आम आदमी पाटी ने जनतर मंतर चे जनता दी अधालत ना तो प्रोग्राम करवाया जिस चे शामल होई केजरी वाल ने वरकरानू समुदल कीता ते आराससस दे बहाने प पाजपा ते परदान मंतरी मूदी ते तिखे निशाने सादे उना रसस मुखी मोहन पागवत नू पंच सवाल की ते पुछया के जिस तरह पाजपा सरकारा डेग रही है कि ये देश दे लोक तंतरली ठीक है प्रिश्टाचारियानू शामल करवाली पाजपा दी स्यासत त की तो अडि सैमती है की तुसी पाजपा वलो मजूदा समेच चके जारे कदमा नाल सैमत हो आरेसेस तो निकली बीजेपी होन उसनू ही अख्रा दिखा रही है की तो अनू कदे दुख नी होया ते की तुसी इस नाल सैमत हो के 75 दी रिटायर्मेंट दा जेडा रूल अडवा कानी जी ते लागू होया ओपरदानमंत्री मूदी ते नहीं होएगा मूदी जी ने खुद सबसे व्रष्टाचारी बोला जिनने ताहों को अमिच्छा जी ने खुद व्रष्टाचारी बोला कुछ दिन के बाद उनको मुभी जेपी में शामिल करा लिया मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या इस प्रकार की रजमीती से आप सहमत हो सरकारें गिरा रहे हैं क्या ये देश के लिए सही है अब अमिच्छा जी कह रहे हैं कि ये नियम मोदी जी पे लागू नहीं होगा तो मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप इससे सहमत हो पाचपादे सवाल चकंदे नाल केजरी वाल ने नराते शुरू हुंदिया ही सीम रहाय छड़न्दा भी एलान कर देता इस तो बादो किते रहन गे इस बारे भी खुलासा किता गया तो ना क्या के पिछले दास सालाच लोकां दे प्यार तो इलावा उना कुछ कमाया नहीं मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ अभी शिराद चल रहे हैं शिराद खतम होने के बाद जैसे इन वरत्रे शुरू होंगे मैं सीम अवास छोड़ दूगा और आप में से ही किसी के घर आके मैं आपके साथ रहना शाचालो कर दूगा केद्रीवाल जनता दी दालच गए जिसने पाजपा ने भी हमलावर रुख अक्तियार कीता मोर्चा समाल देया ही पार्टी दी आगूश शाजया इल्मी ने किया के जनता सिर्फ वोट दिन दी है जद के सानू जेल मिलनी है या बेल इस दा फैसला अदालत कर दी है देखिए जनता वोट देती है जनता ये फैसले नहीं करती वो हमारे फैसले अदालत करते हैं कौन जेल में जाएगा कौन बेल पर आएगा तो जनता की अदालत में जाने का क्या औचित्य है इस समझ पा रहे हैं सिर्फ इस बात का खौब की ट्रायल में क्या होगा सारे जो सबूत इखटा हो गए हैं जो चाशीट भी बन गई है उसके आधार पर इन्हें जो जो सपश्ची करन देना पड़ेगा और जो कारवाई चलेगी वो तो अदालत ही तैय करेगी ना जनता इसमें तो उसे वोटी दे सकती है तो जनता के बीश में सहान भूती पटोड़ना जाना और कहना कि भई मैं मासूम हूँ और गुनेगार नहीं हूँ तो इस सब आक्टिंग तो केजरिवाल ची की पुरानी ही है इसमें मजबूरी में उनको इस्तीफा देना पड़ा और इस्तीफा देते ही जनता की याद आ गई कोई बात नहीं लेकिन जनता के कुछ सवाल भी है और जनता ये जानना चाती है कि जो 10 साल आपको दिये राधर 11 और 12 साल होने को है जो जनता को आपने वादे किये थे कि ब्रस्टाचार खतम कर देंगे क्या हुआ उस वादे आज आपके साथ साथ आपके उपमुक्य मंत्री आपके पूरा मंत्री मंदल लगातार ब्रस्टाचार के आरोप में जेल के हवा खा कराए है जिकरयोग है के कतित शराब को टाले मामलेज केजरीवाल जेल तो बार आये ने ते कुछ दिन पहला ही होना दिल्ली दे मुक मंत्री वजो अस्तीफा देता ते होन आतिशी नू दिल्ली दी कमान सौंपी गई है बेरो रिपोर्ट न्यूज एटीन पंजाब